मित्रों जय माता दी, आप देखें धर्म सिक्षा, धर्म सिक्षा में हरोज की तरह एक बार फिर से, मैं हाज रूँ आज का संपून रासी फल लेकर, ये संपून रासी फल है सनिवार यानि की 4 जून 2022 का, अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संबत 2089, जे आज साम के 7 बच कर 1 मिनट तक रहेगा, तो दुप्रान फिर 87 अरंब हो जाएगा, वरत्युहार में सा कुछ नहीं है, लेकिन सुबह के 5 बच कर 38 मिनट से मिर्ति उबान आरंब होगा, मित्रों आपको आज का पंचांग और फिर विश्तार से जानना है, एक-एक मोहरतों ग आज का खादे बतात आपके लिए शुब रहेगा, रासी उनुसार कुण सा रंग सुब रहेगा, और रासी उनुसार कुण सा लखी नमर आपके लिए आज रहने वाला है, तो वीडियो में हमारे साथ अंतर तक बने रहिए ताकि आपको संपून रासी बल की जानकारी हो प क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा रासी फल निर्भर करता है, आज सुक्र और राहू दोनों एक साथ मेस रासी में, सूर्य बुद्ध, दोनों एक साथ वेस रासी में, चंदर्मा करक रासी में, केतु तुला रासी में, सनी कुम रासी में, गुरु और पते जानल दोनों एक साथ मीन नाशी में व की राजित हैं तो इनी सब्सक्राइब आपका मन उमंग से भरा रहेगा लेकिन आज आप थोड़े भावग भी हो सकते हैं, किसी की बातें आपको ठेस पहुँचा सकती है, तो ज़्यादा भावनाओं में न भहें, वरना आपके स्वाभिमान को भी ठेस पहुँच सकता है। कुछ जातकों के पैसे दूसरों पे खर्च हो सकते हैं, जिससे घैलू जीवन में कुछ तनाव का सामना भी करना पड़ सकते हैं आपको, आपके जो भी प्रियेजन हैं, वे आपके भरोसे और वादे की जरूत को आज महसूस करेंगे, व्यापार अधन की बात करें, तो जो आ तक नोकरी करते हैं, उन्हें आज ओफिस में अच्छा माहौल मिलेगा, काम काज के स्तर में भी सुधार होगा, व्यापार से समद्धित आपको कहीं यात्रा प्याज जाना पर सकता है, और ये आपके लिए लाबदायक भी होगा, तो यात्रा के मोके को हाथ से ना जाने दे इस मोके का फाइदा जरू उठा हुएं, आपके व्यापार के लिए आज अच्छे संयोग भी बन रहे हैं, विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन मध्यम रहने वाला है, मेनत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी, स्वास्त की बात के भोजन और निद में और नियमित्ता रहेगी, जिससे आपका स्वास्तित और डग मगा सकता है, अगर इससे बच कर रहेंगे तो आपका स्वास्तित ठीक रहेगा, प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है, आपका प्यार और आपका जीवन जिसके फ्रसुब आज के इन आपकी चिंताएं कुछ कम होंगी आपकी कलप ना सकती और सिजन सकती उभर कर सामने आ सकती हैं ऐसे में जो जातक स्राहित लेखन और कला के छेतर से जुरे हुए हैं उनको सफलता की प्राप्ती हो सकती है आज कहीं आप यात्रा पे जा सकते हैं अगर कोई पारिवारिक उलजहन है तो उसे सुलजहने का यह एक अच्छा समय है आज के इन आप अपने पारिवारिक रिष्टेनाते के उलजहनों को सुलजहने में काम्याब भी रहेंगे लेकिन कुछ भी बोलने से पहले सोस समझ कर बोले किसी प्रेमी जोरों को मिलवाने में आप मददाज कर सकते हैं व्यापार और धन की बातके वित्ति मामलों पर ध्यान देने की आविश सकता है आज किन आपके लिए काफी फायदे मन्द भी साबित हो सकता है लेकिन निवेस सोस समझ कर ही करें आपको अपने भागिदारों यानि की पार्टनर्स के विरोत का सामना करना पढ़ सकता है विद्यार्थी की बातके साहीत लेखन और कला के छेतर से जुरह हुए विद्यार्थियों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है सफलता मिलने की संभावना भी बन रही है स्वास्त की बात के स्वास्त के देश्टी से आज की आपके ठीक ठाक रहेगा लेकिन आज आपको अपने संतान के स्वास्त की चिंता रह सकती है तो अपने संतान के स्वास्ते का ध्यान जोर रखें प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है आज आपको महसूस हो सकता है कि जीवन साथी के जीवन में आपके कितनी जरूरत है आज किन निमपु अपने खाते पताते में सामिल करेंगे आप तो आपके वे सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबर्ण सफेजरां लगी नमर 11 रहने वाले हैं बात केंगे मिथुन रासी की मिथुन रासी में चंद्रमां 12 हुए इस्थान में विराजी थैं जिसके फ्रसुब अगर आज अपने दिन आप खुसनुमा बनाना चाहते हैं तो आपको मानसिक तनाओ और जहनजटों से बच कर रहना चाहिए कुछ दिनों से आपका व्यक्ति का जीवन ही आपके ध्यान का केंदर है लेकिन आज आप समाज कारियों पर जाध्यान दे सकते हैं और किसी ज़रोपन व्यक्ति की मदद करने की कोसिज भी कर सकते हैं जहां तक मैं देख पा रहा हूँ आज आपके बिगरे हुए कारी बनेंगे आर्थिक योद्नाओं के कारण आपकी कई परेसानियां कम होंगी पडिवार में सांती और आनंद का माहौल बन सकता है व्यापार और धन की बात के नोकरी ये व्यविसाई जो भी आप काम करते हैं उसमें आपके सही योगियों का सही योग आपको प्राप्त होगा जिससे कारेस्थल पर माहौल अच्छा बना रहेगा आज कई सुरोतों से धनलाप के योग भी आपके लिए बन रहे हैं बात करंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों को आज कड़ी महनत करने की आविस सकता है जो जातक महनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ती भी होगी स्वास्त की बात का है स्वास्त की द्रिष्टी से आज किन अपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्त का ध्यान रखें, मौस्ट में विवाणियों से सचेत रहें प्रेम समर्ण की बात करें तो आज आपको अपने जीवन साथी के गुस्से का सामना करना पर सकता है विवाह योग जात्कों के लिए आज का दिन उप्योगत रहने वाला है आजकें दूद या दूद से बने वीची ये खाएंगे तके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग कालारंग लखी नंबर चार रहने वाला है बात करकरासी की करकरासीम चंदरमा पर्थामस्थान में विराजित है जिसके फ्रसब आजके इन आपको कहीं से सुबसमाचार की प्राप्ती हो सकती है दोस्तों और प्रियेजनों के साथ आपको दिन काफी अच्छा बीटेगा किसी से कुछ उपहार की प्राप्ती भी हो सकती है लेकिन सचेद रहें आज नसीप अजनवियों से बलकि दोस्तों से भी साब्धान रहने की आपको जरुरत है। बाहर कहीं घुमने की योजना बन सकती है तथा स्वाधिष्ट भोजन करने का अवसर भी प्राप्त होगा। आज के निन आपके लिए कई तरह से फाइदे मन साबित हो सकता है क्योंकि ऐसा लगता है कई चीज़ें आपके पक्ष में भी जाएंगी और आपको हर काम में सफलता मिलने की संभावना बन रही है। बात करेंगे व्यापार और धनकी तो जो आतक नोकरी करते हैं व्यापना कारी अच्छे तरह के सही करें क्योंकि आज आपके बौस की निजर आप पर ही है। की बात के स्वास्ते आपका अच्छा रहेगा मसालेदार खानों से बचें। प्रेम समन्त की बात के आज के दिन आपके जीवन साथी को भावनात्मा तो पर ब्लैक मेल करने से आपको बचना चाहिए इससे आपके रिस्ते खराब हो सकते हैं। आपके और आपके जीवन साथी के बीच कोई अजने भी आज नोगजों का करन भी बन सकता है। आज के ब्राउन राइशाने की पका चाहल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुब रंग सिल्बर क्रार लखी नमर छे रहेगा। बात केंगे सिंग रासिकी। सिंग रासिम चंद्रमा दूसरे स्थाने विराजित हैं। जिसके फ्रसुप आज आप कोट कचाही के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। मन में किसी परकार की बेचैनी और चिंताएं रह सकती है। वानी और व्यवहार में सयम रखना आवज सकती है। आज आप किसी बात को लेकर भावग हो सकते हैं। आज के इन खर्चों पर अपनी नियनतन रखें खर्चे आपके बढ़ सकते हैं। कुछ जातकों को लंबा समंधित, लोगों से मिलजूल कर रहे हैं, समझ और धारी से ही काम करें। साथ ही कारेस्थल पर साथानी लेकरते हैं। आज के इन जल्दी बाजी में निवेस तो बिलकुल भी न करें। अगर आपको कहीं निवेस करना भी हो तो नियोजी धंग से करें। समझकर ही करें। अनभवी लोगों की सलासे करें, वरना आपको नुक्सान हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आजके इन सामाने रहने वाला है। आजके इन सोसल मीडिया में ज्यादा समय बरबाद ना करें। अपने पढ़ाई पर ध्यानते सफलता इसी से मिलेगी। स्वास्ते की बात करें, आजके इन आपका स्वास्ते में थोड़ा उतार चलवा आ सकता है। स्वास्ते थोड़ा खराब रह सकता है, तो अपने स्वास्ते का ध्यान रखें। प्रेम समन्ध की बाद के हैं, आज कि आपके व्याहिक जीवर जीवन के लिए अच्छा रहनेगा है, जीवन साती और सामधत से बना रहेगा किसी प्रिवे व्यक्ति से मुलाकात होन की संभावना बंड़ी है कारे स्थल पर परिश्रम के अनुरूप लावकी पाफ्ति भी होगी किम्ती बस्तों को समाल कर रखें क्योंकि आज उनके खोने का भय बना रह सकता है आज आपके लिए नया काम करने के लिए भी अच्छा दिन है व्यापार उधन की बात करें तो व्यापार उधन की देश्टी से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है बुज़र्व जात्कों को पुरानी बिवानी उसे कष्ट भी हो सकता है तो अपने स्वास्ति का धिहान जोग रखें प्रेम समंद की बात करें तो पत्ति पत्नी के बीच आज प्रेम समंद अच्छा बना रहेगा समंदों में मधूरता बनी रहेगी अपने जीवन साथ ही के साथ समय बिताएं ये आपके प्रेम समंद के लिए अच्छा ही रहेगा आज के नगा अंकुरी तनाज घाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग ब्राउन क्रण लकी नमर एक रहने वाला है बात के ने तुलारा सिकी तुलारा सिम चंतरमा चोथे स्थान में विराजी थे जिसके प्रसुब आज आपके घर दधाकारे स्थाल में वेहतर वातावन रहने से आपको काफी परसनेता होगी मित्रों या परिवार के सज़स्यों के साथ मौज मस्ती भरी यातर आपको सुकून दे सकती है आपके किसी प्रिये व्यक्ति के साथ कुछ मतभेद उभर कर सामने आ सकते हैं साथी लोग आपको समझ नहीं पाएंगे अगर किसी बात का सीधा जवाब नहीं देंगे तो उन से अच्छे समझ बना के रखें व्यापार अधन की बात कित आज रोजगार प्राप्ति के प्रियाद सफल रहेंगे नोकरी करने वालों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है व्यापारी वर्ग आज थोरा समझ कर रहें विद्यार्थी की बात के चंद्रमा के चौथे भाव में होने के कारण आज आपका मन पेक्षाकरी ज़्यादा चंचल रह सकता है पढ़ाई साब का ध्यान भटक सकता है स्वास्त की बात के स्वास्त के देश्टी से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान जोर रखें प्रेम समंध की बात के आज का दिन आपके प्रेम समंधों में थोरी खटा सुथपन हो सकती है जीवन साथी के साथ कुछ मदवेदों कर सामने आ सकते हैं तो मदवेदों से बचे हैं आपको अपने प्रेम समन्थों के प्रति सचेत रहना चाहिए, हो सकता आपका जीवन साथ ही आज आपके लिए प्रयाप समय ना निकाल पाए, तो उन्हें समझने का प्रयास करें। आज कि जो या जो से बनी विची आ खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग फिरोजी रंग लगी नमबर साथ रहेगा। बात करेंगे विश्चिक रासी की, विश्चिक रासीम चंत्रमा पांच में स्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुप आज आपको अपने जीमेदारियों को समझने की आवेश सकता है, अपने जीमेदारी का निर्वा अच्छे धंग से करने का प्रियास करें, आज आपका मन को मिल सकता है जदा लाब के लिए आपको अपने कारी प्रणाली में सुधार करने की आविश सकता है कुछ राज़किय सहीयोग मिलने की संभावना बन रही है साथ ही संतान के साथ मतभेध हो सकते हैं आज कोई भी महतपूर निर्ने सोच समझ कर हिले किसी अध्यात्मिक गुर करें लिए आज के सामाने रहने वाला है मेहनत करें सफलता मिलेगी आपको सवास्थ की बात की के आज आप ठकान हो अलसर का अनभव करेंगे वैस्त दिन चुरिया होने के वाबजू आपका स्वास्त अच्छा रहेगा प्रेम समेंध की बात के विवाहिज जातकों को ग्रह रंग लकी नमर आठ रहेगा बात केंगे धनुवासिकी धनुवासिम चंद्रमा छटे स्थान में विराजी थे जिसके फ्रसुप आज आपके उदार सोभाव का गलत फाइदा उठाए जा सकता है तो सचेत रहें आज आप काफी व्यग्र और चिंतित भी रहेंगे आज आपक आज अगर कहीं निवेश करते हैं तो उसके भाय में पहले से घहराई से जानने की कोशिस करें कोई भी कदम उठाने से पहले विशे openness कि की सलाह जोरएं तभी कहीं निवेश करें विध्यार्थी की वीद्यार्थियों के लिए आज कि सामाने रहने वाला है आजके इन सोसल मीडिया में ज्यादा समय परवाद ना करें अपने परहाई परी ध्यान दें स्वास्त की बात करें आज आपको अपने स्वास्त का परती साथभान रहने की ज़रत है कप और पेट समंधी बिवारियां आपको परिसान कर सकती है प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के दिश-डिश से आज की आपके इच्छा ru करने वाला है जीवन साथी से सामजस से आपका बना रहेगा आज के इस साबूत अनाज गहेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबंग लाइट येलो करा लकी नमर दो रहेगा बात के लिए मकर रासी की मकर रासीम चंद्रमा साथ में अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज की आपको मान समान की प्राप्ति होगी आज आपका समय मनोरेंजन में बीतेगा स्वाधिष्ट भोजन की प्राप्ति भी होगी दोस्तों और परिजनों के साथ कहीं घूमने या समय बिताने का मौका आपको मिल सकता है आज आप जहां भी जाएंगे लोगों के भी सब के ध्यान का केंद्र बने रहेंगे व्यापार और धन की बातकर आजके आपके लिए कारोबार के विष्थार और धन संगरा करने के योग बन रहें परबल धनलाप के भी योग बन रहें आपके व्यापार में विर्दी होगी कारी छेतर में आपके काम काज की सरहना भी होगी जल्दबाजी में फैच ले ना करें इससे आपको जीवन में आगे पस्ता ना पढ़ सकता है विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थी के लिए आज के इन मध्यम रहेगा फोन और सोसल मीडिया में ज़्यादा समय बरबाद ना करें मेहनत करें सपलता मिलेगी स्वास्त की बात करें आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा अपने जीवन साथी के स्वास्त का धिहान रखना चाहिए आपको प्रेम समन्द की बात करें तो आज खिन आपके प्रेम परसंगों के लिए अनुकूल रहेगा आज आप अपने जीवन साथी को या जवू बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं इससे आपके प्रेम समन सुद्रेड होंगे आज किन ब्राउन राइशाने की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रेंग औरेंज कलर लखी नमर चार रहेगा बात केंगे कुमरासी की कुमरासीम चंदरमा आठमें अस्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज बेकार के सोच में आपका समय और उर्जादों नो बरबाद हो सकता है तो इसका ध्यान रखें बलकि अगर सही दिसा में समय लगाएंगे तो उसका लाब भी आपको मिलेगा भागीदारी वाले वैविसायों में निवेस करने से बिलकुल बचें आज किसी परकार का जोखी मिलाने से बचें आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिन है कुछ जात्कों के लिए की गई यात्रा और निवेस सफल रहेंगे आपके द्वरा की गई कारी साब को यस और कीरती की प्राप्ती भी होगी परिवार में सोहार्थ पुन वतावरन बना रहेगा नोकरी और कामनन्दे की जगा सहयोग्यों का सहयोग मिलेगा खर्च आपका बढ़ेगा आज लोग आपकी वह परसंसा करेंगे जिसे आप लंबे समय से सुनना चाह रहेते वियापार और धन की बातकिट आज आपका नाचाहते हुए भी फालतू का खर्च बढ़ेगा तो अपने बढ़ते हुए खर्च पर नियंतन जूर रखें या आपके वियापार को प्रभावित कर सकते हैं विद्यार्थी की बातकिट आज आपका मन चंचल रह सकता है आज आपका मन पढ़ाई में कम लगेगा फिर भी अपने मन को पढ़ाई में लगावे सफलता इसी से मिलेगी स्वास्त की बात के तुमामरी चोट और वाद व्याद से हानी हो सकती है आज आपके स्वास्त में थोड़ उतार चरहों भी आ सकते हैं प्रेम समन्ध की बात के प्रेम समन्धा में थोड़ आचरहों आ सकते हैं जीवन साथ ही से हलकी नोगजों के संभावना भी बन रही है आज किन दूद या दूद से बनी वीचिये खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग पिलारंग लखी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे अब मीन रासी की मीन रासीम चंद्रमा आज नौवे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपकी काम के अदिक्ता रहेगी आप ज्यादा जूठ बोलने से बचें इससे आज आपको नुक्सान हो सकता है आज किया के निवेस आपके लिए सुब रहेगा फिर भी निवेस सोच समझ कर ही करें आज आज आपके सुभाव में भावकता और कामकता की अदिक्ता रहेगी आज आपके मन में किसी प्रकार का भय बना रहेगा मानसिक संतुलन बना के रखें काम और घरवालों का दवाव आज आपको थोड़ा गुस्ते इल बना सकता है आज किन यातरा मनोरंजन और लोगों से मिलना जुलना होता रहेगा आपका व्यापार अधन की बातकर व्यापार में निवेस करने के योग बन रहें अगर अच्छी योद्ना बनाएंगे तो आज आपके व्यापार एक प्रतिन अदि आपके सामने निर्बल सावित हो सकते हैं विद्यार्थी की बात करते विद्यार्थि के लिए आज कि उत्तम रहने वाला है विद्यार्थी अध्यान में अच्छा प्रदरशन कर सकेंगे तो महनत में किसी प्रकार की कुई क्रमी बिल्कूल न रखें स्वास्त की बात करें आज आपको अपने पेट से समन्दी दिकत का सामना करना पर सकता है आज आपके माता का स्वास्त भी गर सकता है अपने माता के स्वास्त पर ध्यान देने के आपको जरूरत है प्रेम समन की बात करें तो अच्छे समन जीवन साथी से बनाने की कोशिज करें उनके साथ अने बाई दिनों की योजनाय सेर करें इससे आपके समन बहतर होंगे आज के अगर अधरक अपने खादे बदात में सामिल करेंगे आप तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग गुराबी रंग लगी नमर तीन रहेगा आज का असुब समय यानी की राहु काल रहने वाल है सुबह के आठ बच कर 51 मेर्स लेकर दिन के 10 बच कर 35 मेर्ट तक इस समय में कोई भी नयाकारी करने से बिल्कुल बचे हैं आपको उसमें और सफलतात लग सकती है दिसासुल पूरू दिसा में है पूरू दिसा में किसी भी खास प्रियोजन्स यातर ना कर यहां पर आपको नुक्सान हो सकते हैं और सुबह खाद्याज का अधरक रहने वाल है अधरक का छोटा टुपरा भी खाकर यातरारम करेंगे किसी नए कारी को करेंगे तो उसमें आपको सफलतात लगेगी तो अधर यह तो थाज का संपूर्ण रासिफल कल के संपूर्ण रासिफल के लिए जुरूरे रहे हैं धर्मसिक्चा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्चा जै मतादी